पीथमपुर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी। पुलिस ने अंधे कत्ल का पर्दाफाश करते हुए बताया कि कलयुगी बेटे ने मिलकर पिता की हत्या की थी। पुलिस ने हत्या में शामिल मृतक भोला सोनी के दोनों बेटे दीपक सोनी व सचिन सोनी को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों ने पुलिस पूछताछ में हत्या का कारण बताया कि पिता शराब पीने का आदी था व रोज घर पर मां के साथ गाली गलौज करने व अत्यधिक कर्ज होने से पिता के होम लोन, पर्सनल लोन और मोटरसाइकिल पर्सनल लोन और मोटरसाइकिल लोन की इंश्योरेंस क्लेम प्राप्त कर लोन खत्म करने के लिए पिता की हत्या करना बताया। फिलहाल पुलिस ने दोनों ही बेटों को पिता के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ जारी है।
प्राप्त हुई थी चौबीस नवंबर को पीथमपुर थाने क्षेत्र अंतर्गत, जिसकी पहचान बाद में मैं भोला पिता भैयालाल सोनी के रूप में हुई। विवेचना के दौरान टेक्निकल एविडेंस जब जुटाया गया तो इसमें ज्ञात हुआ कि मृतक की हत्या उसके दोनों लड़के सचिन सोनी और दीपक सोनी के द्वारा की गई है। विवेचना के दौरान ज्ञात हुआ कि मृतक ने काफ़ी कर्जा ले रखा था, जिसका बीमा भी मृतक के नाम पे था और मृतक जो आए दिन शराब पी के घर में गृह क्लेश करता था, जिससे तंग आकर उसके दोनों लड़कों ने एक सुनिश्चित योजना के तहत कर्ज से छुटकारा पाने और गृह क्लेश से मुक्ति के लिए उसकी।